Hello everyone, uh, we are back again with a new question of two port network. For the circuit H11 800 ohm, H12 दे रखा, H21 दे रखा, H22 यानी H पैरामीटर दे रखे हैं हमें। Find the input impedance Z in, Z in निकालना हमें। तो Z in निकालने के लिए क्या करेंगे, सबसे पहले तो वही लिखते हैं, ये V1 होगा, इसमें कितनी करंट जा रही होगी I1, ऐसे इस साइड से V2 और इससे करंट कितनी फ्लो हो रही होगी I2, ठीक है, इतना लिख लिए। तो ये I1 इधर से ही आ रही होगी, I1 यहाँ यहाँ पे भी होगी, ठीक है, I1 ही कहाँ पे होगी, यहाँ पे होगी। तो Z in जो मुझे दिखाई देगा, क्या दिखाई देगा, V S upon I one का रेशियो, उसे ही तो मैं Z in कहूँगा, ठीक है। तो कहने का मतलब मुझे V S upon I one निकालना है, वही मेरा Z in होगा, ठीक है। तो सबसे पहले क्या करते हैं, जो पैरामीटर्स दे रखे हैं उनसे जो इक्वेशन बनेंगी आ, वो इक्वेशन लिखता हूं मैं। क्या होंगी वो equations, V one V one I two equals to क्या होता है H one one, H one one दे रखा मुझे eight hundred, H one one I one plus next H one two कितना देखा टेन की power minus four multiply by V two, ठीक है, ये मैं पढ़ा चुका हूं पहले ही। Next X two one fifty I one plus zero point five into ten की पावर माइनस फाइव, ठीक है, वी टू। वी वन और वी टू के फॉर्म में दो इक्वेशन मिली हमें। अब इसको इक्वेशन नंबर वन कहता हूं मैं, इसको इक्वेशन नंबर टू। अब यहाँ ध्यान से देखो, कहने का मतलब है मुझे V S upon I one निकालना है, ठीक है। तो अब मैं यहाँ पर ऐसे देखो, इस वाले इसमें लूप में लगा रहा हूँ V S two hundred I one plus V one, तो वी एस की वैल्यू क्या होगी, यहाँ से मैं अगर निकालूँ two hundred I one plus V one, two hundred I one plus V one होगी, ठीक है। मैंने के वी के वी एल लगा के ये निकाला इस वाले लूप में, ऐसे ही। एंड यहाँ से we to value निकालो तो आई टू अपोजिट डायरेक्शन में है, तो we to की वैल्यू कितनी हो जाएगी, करंट मल्टीप्लाई बाय ये रेजिस्टेंस, वो जो, जो कितना टेन की पावर थ्री, ये किलो में है तो मैं चेंज कर लिया, और यहाँ पर आ जाएगा माइनस करंट अपोजिट डायरेक्शन की वजह से, ठीक है। मैं अगर के वी एल लगाऊंगा तो ऐसे लगाऊंगा ना, minus V two plus minus I two into five hundred K, ठीक है। तो कहने का मतलब मुझे निकालना क्या, V S upon I one. अब यहाँ ध्यान से देखो जो लॉजिक है, अगर मैं इस वी वन को कैसे भी I one के टर्म में ले आया, ठीक है, ध्यान से सुनना, वी वन को अगर मैं I one के टर्म में ले आया तो I one यहाँ से कॉमन, I one यहाँ, यहाँ I one यहाँ, तो I one दोनों जगह से कॉमन आ जाएगा, जो कि हो जाएगा इधर आके डिवाइड में V S upon I one. तो कहने का मतलब है जो अगर मैं वी वन को मैं I one के टर्म में चेंज कर लेता हूँ तो मेरी जो ज़रूरत है वो पूरी हो जाएगी, ठीक है।
तो मैं कैसे करूंगा, देखो यहाँ से मैं आई टू की वैल्यू निकालूंगा, यहाँ पे रख दूंगा, ठीक है। आई टू की वैल्यू मैं किसके टर्म में आ गई, वी टू के, तो यहाँ से मैं वी टू के लिए सोल्व करूंगा। किस वी टू की वैल्यू किसके टर्म में आ जाएगी, आई वन के, और वी टू की वैल्यू को यहाँ रख दूंगा तो आई वन आई वन, ठीक है। तो यहाँ से वैल्यू आ जाएगी वी वन की वैल्यू आई वन के टर्म में, ठीक है। लॉजिक समझ आ गया, अब इसको सोल्व करते हैं। तो यहाँ से आई टू की वैल्यू कितनी आ गई, V T upon minus fifty into ten की पावर थ्री, ठीक है। तो मैं क्या करता हूँ, इस वाली चीज़ को यूज़ करता हूँ यहाँ पे इक्वेशन नंबर टू में, तो मुझे क्या मिलेगा, V two upon minus fifty into ten की power three is equals to fifty I one और plus zero point five into ten की power minus five V two, ठीक है। तो इतना आ गया ये। यहाँ से वी टू वी टू को एक पास करो, इसको इधर ले गया मैं और इसको इधर ले आया, माइनस फिफ्टी आई वन, इसको मैं इधर ले गया तो ये कितना हो जाएगा, फिफ्टी इंटू टेन की power three plus zero point five into ten की power minus three V two, ठीक है। इसको इसको इधर ला कर डिवाइड में करेंगे तो हमें वी टू जो मिलेगा फाइनली, मैं वो लिख रहा हूँ माइनस टू इंटू टेन की पावर सिक्स आई वन, ठीक है। तो ये आ गई वी टू की वैल्यू आई वन के टर्म में। अब मैं क्या करूंगा, इस वाली वैल्यू को यहाँ पे रख दूंगा इक्वेशन नंबर वन में, ठीक है। तो फ्रॉम वन मुझे क्या मिलेगा, V one equals to eight hundred I one plus ten की पावर माइनस फोर, ठीक है। मैं फर्स्ट इक्वेशन लगा रहा हूँ। I one की वैल्यू कितनी आई है, माइनस टू इंटू टेन की पावर सिक्स आई वन। यहाँ से इसको सोल्व करो, कितना हो जाएगा ये, V one equals to eight hundred I one, यहाँ पे कितना हो जाएगा ये माइनस टू टेन की पावर टू आई वन, कितना ये हो गया दो सौ, छः सौ, आठ सौ में से दो सौ गया तो ये कितना हो छः सौ आई वन, ठीक है। तो वी वन की वैल्यू आ गई छः सौ आई वन। अब मेरी जो रिक्वायरमेंट थी वी एस वाली, ठीक है, मुझे पता वी एस की value two hundred I one plus V one, तो हमें पता वी एस की वैल्यू क्या आई थी two hundred I one plus V one. V one की वैल्यू कितनी आई है, मैं यहाँ पे लगा दूंगा अब, ठीक है। तो V S is equals to two hundred I one plus V one की सिक्स हंड्रेड आई वन, तो ये कितना हो गया V S is equals to eight hundred I one. तो यहाँ से जब मैं सोल्व करूँगा V S upon I one कितना आ जाएगा मेरा एट हंड्रेड, वही क्या मेरा जेड इन था मेरा, ठीक है, एट हंड्रेड ओम। तो मेरा जेड इन कितना आ गया एट हंड्रेड ओम, ठीक है। तो लॉजिक काफ़ी सिंपल था, आ, इतना ज़्यादा मुश्किल नहीं था, ठीक है। तो I hope आपको ये समझ आया होगा सारा सारा लॉजिक। एक बार देख लो, कोई कोई क्वेश्चन छूट तो नहीं गई, ठीक है। अगर कोई दिक्कत है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं कि कोई सी इक्वेशन में कहीं पर दिक्कत हो तो, ठीक है। अगर कहीं पर सॉल्यूशन समझ नहीं आ रहा तो कमेंट करके पूछ सकते हैं। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। ओके, थैंक यू, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और नेक्स्ट प्रॉब्लम के साथ।